एक छेला के जीवन, खलीश्या के निर्मान की सेवा, इसका अलावा बाइबल डाक्टरिन के बारे में, पवित्रा आत्मा के बारे में, चाए मेरे द्वारा, चाए गुरुजी के द्वारा, चाए भाई फ्रांसेस के द्वारा, हम सब कोई जो सिक रहे हैं, और इस बीबी से बैवल कॉर्स चलाने का उदेश पास्टर दिलीप के अंदर यह हैं कि आप सब को एक अच्छा बैवल का जानकार विक्ति बन जाए और प्रगु के लिए आप एक अच्छा अपना काम करते वे सेवक बने और हम लोग के जिसे आप लोग भी प्रभु के लिए प्रभु के काम में लग जाएं इस उदेश के साथ आपको तयार किया जा रहा है जितना आप पढ़ते हैं उसका अनुसार आप अपने जीवन में कुछ-कुछ करके प्रभु के मदद मांगकर पवित्रात्मा में वो के सेवा जरूर करिए पर सेवकाई दूसरा छेला की जीवन डिसाइपल लाइफ अप डिसाइपल डिसाइपल इस छेला की जीवन तीसरा कलिश्या की निर्मान कलिश्या की रोपन इन तीनों बातों को हम सिखेंगे सालबर सिखेंगे अभी हम सू समचार की सेवकाई के बारे में जो बीते हाफता मैं बीते बार मैंने सुरू किया था उसी को मैं पहले तोड़ा सा पांच मिनिट याद दिला था उसके बाद जहां पर मैं छोड़ा था वहीं से मैं सुरू करूंगा और इसका रकाडिंग यहां पर हो रहा है कभी-कभी आम आपको देख के बोलने के जैसे लगेगा तो समझ पीचे एक और मोबाइल में रकाडिंग हो रहा है इसलिए आप इससे आप यह नहीं सोच ना कि बैया आम लोग को क्यों नहीं देख रहे हैं नहीं नहीं बैया दोनों तरफ देख रहे हैं इसलिए ताकि अभी जो पड़ा रहे हैं यह आपको दुबारा देखने के लिए पास्ट दिलिप से मैंने निवेदन किया कि किसी किसी को इस इंदी भाषा में जो वह रहा है इसको आप मराटी बाषा में अनुवाद करके लिखने के लिए बोलिए सबी जो सिक्षा आए हैं आपको दी जा रहे हैं इसको बवश में परमेश्व कीच्छा होगी काम किया जा रहा है ठीक है ना तो राइट मैं आपको सू समाचार का मतलब किया है जो मैं बीते बार सुनाया था उसको सिर्फ पहले याद दिला रहा हूं खुरूज की मृत्यू के द्वारा प्रभू ईश्व मसी ने मानो जाती के लिए जो कुछ किया था उसको बताना ही स समाचार करके मैं ने कहा था मैं आपसे कहा था मैं दस बात को बोलूँगा करके मैं आपसे कहा था समय के अबाव होने के कारण हम लोग दस बात को हम लोग सिख नहीं सके पांच बात को हम सिखे थे हम पांच बात को पहले याद दिला रहे हैं उसके बाद हम आपको छे से द सकते कोई बातने आपको रकडिंग बेज़े जाएगा कि खुरूस की मृतिव कि प्रभु यूश्व मसी की जो ही थी उस मृतिव के द्वारा उसने संसार बर में राएने वाले मानव जाती के लिए क्या किया है इसके बारे में लोगों को समझाना ही सू समचार है अब दूसरा एक पापी मनुष अपने आपको पापी करके निरूतर करना दूसरा उसके लिए एक उधार करता कि जरूरत है इस बात को उनको सिखाना ही सू समचार है तीसरा जो विक्ति मन फिरा लिया या अपने आपको पापी करके समझ लिया उसको किसी एक कलिशिया में उसको अंग बनना है और अंग बनने के बाद प्रभीश मसी को दिल से अपनाना है इस तीसरी बात है इस बात को उनको समझाना है सुसमाचार के मतलब इस बात को इन तीनों बातों को step by step उनको सिकाना समझाना है चौती बात हम इस काम को इस स्यवकाई को करते समय संपर्न तवस्य पवित्र आत्मा की सहरा ले करके करना है पवित्र आत्मा की बगएर हम कुछ नहीं कर सकते इसकी बारे में अलगसे आपको ट्रैनिंग प्रसिक्षिंझ दिया जा रहा है आप उसको जरूर उसमें सिखेंगे लेकिन याद रखें चार पाइंट में हमने आप से कहा कि इस सेवकाई कोई भी सेवकाई है सभी सेवकाई को करने के लिए पवित्रात्मा का मदद चाहिए बेगर पवित्रात्मा के हम कोई सेवा नहीं कर सकते हैं जरूर अगर हम ऐसा करत हैं पवित्रात्मा का अभिशेक के बगएर पवित्रात्मा के सामर्त के बगएर पवित्रात्मा के बरदान के बगएर हम सेवा करते हैं वो किस प्रकार होगा उसको समझ लेजिए मान लेजिए किसी कंपणी में आप काम कर रहे हैं एक पूरा मैना काम किये अगर आपको वेतन दिया जाएगा तो कैसा लगेगा तो इसका मतलब आपने मेहनत कर दिया प्रतिफल आपको जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा है इससे आप समझ सकते हैं पवितरात्मा हमारे लिए सेवकाई के लिए बहुत जरूरी है हम पवितरात्मा के बगर कुछ नहीं कर सकते हैं अ कारने से पहले भी कहा कि मेरे बाद में तुम्हारे लिए एक सहारा को मैं बेजूंगा मैं मरूंगा गाड़ा जाओंगा तीसरा दिन जीव उटूंगा स्वर्ग जाओंगा मेरे जाने के बाद तुम्हारे लिए एक सहारा पवित्रातुमा तुम्हारे लिए दिया जाएगा इसी कारण जीव उठने के बाद जब जीवी था उस समय में भी कहा था जीव उठने के बाद स्वर्ग उठा लिये जाने से पहले प्रभु इश्व मसी ने कहा तुम लोग सब के सब 120 लोगों को प्रभु आगें दिया सब के सब तुम लोग जाके इरसले में पवितर आत्मा क तुम पर आएगा प्रेडितों का काम की पुस्तक पहला दिया है कि आठ पद को मैं बोल रहा है जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्त पाओगे इरसले में समर्या में युदेया में और संसार के आकरी छोर तक तुम लोग मेरे लिए गवाँ बनोगे तो इसे आप समझ सकते हैं पवित्रात्मा पाने के बाद ही पवित्रात्मा का अभिशे को प्राप्त करने के बाद ही दान बरदान को प्राप्त करने के बाद सेवक लोग संपोर्न तवर से सेवा में लग गए थे इस कारण उनकी सेवा में बहुत ज़्यादा उनके लिए प् आपको अन्य बाशा बोलने का बर्दान नहीं मिला और उसके लिए आप उदास निराश होने के जरूरत ने प्रभु से मांगिए अभी शेक आपको पवित्रात्म का अभी शेक मिल गया होगा उसके लिए प्रभु से बोलिए प्रातना करके कि प्रभु मुझे अन्य अन्य ब की लिए आप वंको बरदान दीजी प्रभू जरूर देगा लेकिन एक बात पर ज्यान देना सु समचार की सेवकाई हो या अन्विया कोई भी सेवकाई क्यों न हो उस सेवकाई को करने के लिए हमें पवित्रात्मा का सामर्थ की जरूरत है पवित्रात्मा के अभिषय की कि परमेश्वर की नाम चिस्तुति और प्रशन सहोंने पाई एक विक्ति अपने आपको पाप्पी करके वो अपने आपको महसुज़ करना है और महसुज़ करने के बाद उसको परमेश्वर के साथ जोड़ना ही सूसमाचार का महतoreng कार्ण है और इसमें उसको एक मेन बात क्या है जब आप किसी को सुसमचार सुनाते हैं उसको किसके साथ जोड़ना है अर्थात उसका जो उधार करता है प्रभु ईश्व मसी उसके साथ उस वेक्ति को जोड़ना है हम भी पापी थे आप सब को भी पापी थे हम सब के लिए किसी ने सू समचार प्रचार किया हम सब लोग सू समचार सुने हैं और हम सब को सू समचार सुनाने के बाद जो विक्ति सुनाया था उसने हमको चर्च में ले गिया उसने परमेश्वर के दासों के साथ हमलों को जोड़ा परमेश्वर के दासों को द्वारा सबसे महतुपूर्ण बात हमारा उधार करता प्रभु ईशु मसी के साथ हमें जोड़ दिया था इस कारण हम सब को आज तक प्रभु ईशु मसी के साथ है इस बात को समझ लेजे यह जो आपके साथ हुआ है वही आप दूसरों के साथ करेंगे बाइबल के वचेन का रुसार अब उनको उधार करता के बारे में उनको समझाना मैं पांची बात को ही बोल रहा हूँ वही से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ बीते बार में वही पर रुकाता है फ्रेरितों का काम की पुस्तक उसकी चार अदियाए उसमें बारा पद है दुबारा बोल रहा हूँ लिखने वालों के लिए मदत होगी एक्स बुक अफ एक्स परेरितों का काम उसमें चार अदियाए बारा पद मैं पढ़ रहा हूँ किसी दूसरे के द्वारा उधार नहीं क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनश्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गिया जिसके द्वारा हम उधार पा सकें दूसरा कोई नाम नहीं दिया गिया दूसरा किसी नाम से उधार नहीं केवल प्रभु ईश्व मसी के नाम स्वर्ग से हमारे लिए मानव जाती के उद्धार के लिए दिया गया है इसलिए उसी प्रभु ईश्व मसी के नाम से ही हमारे उद्धार होगी जब ये अनवो हमको हैं तब इस अनवो को उनको सही तवर से समझाना सिकाना हमारा करता हुए है प्रभु के नाम की स्थूति हो अब मैं इसके साथ एक और वच्छन को जोड रहा हूं तोड़ा सा ज्यान से उस बात को भी समझ ले जाए मतिरचित्सू समाचार की पुस्तक मतिरचित्सू समाचार की पुस्तक उसकी पहला दिया है प्रभु को नाम की स्थूति हो मतिरचित्सू समाचार की पुस्तक उसकी पहला दिया है उसमें हम आपको एक पद को मैं पहले मैं पढ़के सुना रहा हूं 21 पद को मैं आपको सुना रहा हूं द्यान दीजिए उद्धार करता के बारे में स्वर्गदूत क्या कहा वो पुत्र जनेगी और तु उसका नाम येशु रखना क्योंकि येशु अपने लोगों का उनकी पापों से उद्धार करेगा यहाँ पर ये जो वचन है असपास्ट तवर से उनको सिखाना होगा किसी भी विक्ति का अफसू समाचार सुनाते हैं भाई देखो बहन देखो किसी दूसरे के द्वार उदार नहीं कुछ दूसरा नाम नहीं दिया गया एक ही एक नाम दिया गया जिसका नाम इशु, इशु का नाम का अर्थ है, वो अपने लोगों की पापों को, पापों से उनको उधार करेगा, प्रभी इशु ही अमें उधार कर सकता, दूसरा कोई उधार नहीं कर सकता, जब प्रभी इशु मसी जनम लिया, ये तो प्रभी इ इसके बारे में क्या बतलाते हैं उसको तोड़ा समझ लेजिए इसी मतिरचुसू समचार की पुस्तक उसकी 16 दिया है उसमें 21 पद को आप बाइबल में से निकाल के रख ले अगर आप लिखते हैं अच्छी बात लिखते जाईए और कोई देख रहे हैं कोई बात ने आप दे समय में इस बयान को प्रभीश मसी ने दिया कि उस समय से येशु अपने चेलों को बताने लगा कि मुझे अवर्ष्य है कि एरसलेम को जाऊं और पुरनियों के पुरनियों और महायाजों को और सास्तुरियों का हातों से बहुत दुख उठाऊं और मार मार डाला जाऊं और तीसरा दिन जी उटूं देखे स्टेप बए स्टेप प्रभीश मसी जनम होने से पहले स्वर्गदूत प्रभीश मसी के बारे में इस तर बतलाया था कि वो पुत्र जनेगी उसका नाम इशु रखना येशु का मतलब वो अपने लोगों को पापों से उधार करे सुसमाचार की जो प्रचार हैं सुसमाचार की जो काम हैं उन सभी कामों में सबसे महतवपूर्ण काम इंसान की जीवन में उधार का काम कैसे होता हैं इसके बारे में सही तवर से लोगों को समझाना सिखाना हैं जब आप सही तवर से समझाएंगे आपकी बात को सुनने वाला वक्ति जब तक सही तवर से नहीं समझेगा तब तक वो आपकी बातों के लिए कोई रस्पांस नहीं करेगा कोई भी किसान केत में बीज डालता है वो बहुत इंतजार करता है आज बीज डाल दिया तो कली हम कटनी करेंगे करके कोई भी किसान नहीं सोचता है बीज बोता है पानी पटाता है कादर डालता है और उसके लिए जो भी काम करना सब काम करता है चार मैना के बाद ती मैना के बाद उसको जब कटनी करने के समय आती है उस समय तक वो इंतजार करता है मैं आप से कह रहा हूँ मैं आप से बहुत ज़्यादा कुश हूँ इसलिए आप सभी कामों को छोड़के प्रभु का वच्चन को सिखने सेवकाई की तरीका को सिखने के लिए आप बैटे हैं प्रभु आपको बहुत आशिश देगा साथे साथ प्रभु आपको सेवा में जबर्दस्त अवर से इस्तिमाल करेगा आज के समय में हमारे हिंदुस्तान में आपके जैसे लोगों की जरुरत है आपके जैसे लोग चाहिए हर कलिशिया में चाहिए हर कलिशिया में आपके जैसे लोग जागरद लोग चाहिए उनी के द्वारव उस चेतर में काम होगी पर्मिश्पर के नाम किस तुत्यों मैं इसलिए बोल रहा हूँ जब आप किसी के दिल में दिल अच्छी बूमी उस बूमी में आप जो बीज डालते हो पर्मिश्पर का वचन पर मिश्वर का वचन जब किसी मनुस की हिर्दय में बोया जाता है वो समय पर काम करने लगता है जब काम करने लगेगा वो विक्ति आपसे और ज़्यादा पूछने लगेगा जब आप सूसमाचार लोगों को बताने लगते हैं प्रचार करने लगते हैं उस समय में बीच बीच में कोई सवाल करते रहता है तो आप उसको बुरा मत मानिए आप उसको गलत मत समझे वो व्यक्ति जादा इच्छों के हैं वो जादा जानना चाहता है इस कारण वो आप से पूछते रहता है जो व्यक्ति पूछता है उसको आ आपको समय मिलता है, उनका नाम लेकर के, मैं तो कहूंगा, अगर दस लोगों के एक समय में आप सुना रहे हैं, उन दसों का नाम एक चोटा पैपर में लिकर के अपना पैकेट में रख लीजिए, जिब भी आपको दिन में समय मिलता है, काम करने के जा रहे हैं, बजार जा र आत्मे रख करके उसको पढ़िए अब पढ़ करके प्रभु को सुनाईए प्रभु इन लोगों को आप छुईए इनको आम वचन सुनाए हैं इनके लिए हम प्रातना कर रहे हैं मेरे जीवन में जिस तरह आप काम किये उसी तरह आप उनके जीवन में काम कीजिए प्रभु त तो एक सवाल मैं बीते बार बारन बार बोल रहा था, क्यों येशु उदार करता है, क्या उदार किसी और को द्वारा नहीं हो सकता है, क्यों येशु मसी उदार करता है, इस सवाल का जवाब बहुत जरूरी है, लोगों को देना, तो यहां प्रभु येशु मसी कहता है, जब मायाजकों सास्तुरियों का आज से बहुत दुक उटाओं और मार डाला जाओं और गाड़ा जाओं तीसरा दिन जीव उटों ये सब कुछ मेरे जीवन में वोना है तो प्रभु इश्व मसी के द्वारा ही उदार इसलिए है केवल प्रभु इश्व मसी ही मानव जाती के दिया दूसरा कोई भी बलिदान नहीं दिया बले नरसंगार करने के लिए पापियों को सजा देने के लिए पापियों को दंड देने के लिए दुनिया में बहुत सारे लोग आये थे परन्तु पापियों को उद्धार करने के लिए अगर कोई अवतार हुआ है वो हमारा उ लोग सवाल करेंगे केसे इश्व मसी केवल उधार करता है तो उसके लिए आप बतलाईए उनको कि मानव जाती के लिए अगर कोई देवता मरा है और केवल प्रभु इश्व मसी दूसरा कोई ने मरा है आप उनको अच्छा से समझाईए प्यार से बोलिए बहुत सारी देवत देवताओं को नाम हम लोग जानते होंगे परंतु यही एक मात्र उधार करता है मानव जाती को उनकी पापों से उनकी अंदकार की जीवन से सराप से सैतान के बंदन से तमाम प्रकार की दुख से आशांती से बेचाइनी से मनुष को उधार करने के लिए अगर कोई प्रभ यह मसी उसी के द्वारा इसलिए मानव जाती को उधार मिलेगी इस तरह लोगों को समझाईए तो आपकी जानकारी के लिए मैं एक और बात यहां पर जोड़ रहा हूं क्यों प्रभु यह मसी के वल उधार करता क्या किसी और के द्वारा उधार नहीं हो सकता मैं पहले एक वाचन आपको सुनाया था प्रडितों का काम चार अध्याई का बारा पर दुबारा पढ़ने के जरूत नहीं तुबारा लिए आपको जानकारी मैं दे रहा हूं वहां पर प्रभु यह मसी के बारे में बतलाया जाता किसी और नाम के द्वारा उधार नहीं आकाश के नीच उधार में समस्त दुनिया बर की लोगों के उधार के लिए एकी एक नाम दिया गया है वह नाम प्रभु यह करे नाम के श्तुत्य हो दूसरा कोई नाम नहीं है एक ही नाम के द्वारा हुदार है दूसरा आपकी जानकारी के लिए मैं बोल रहा हूँ इस पांचवी बात को ही मैं बोल रहा हूँ ध्यान दीजेगा पहला कुरुटियों के पत्री उसकी पंद्रा दिया सू समाचार की इसकी ये के इतिहास की इतिहासिक मैं नीचे तक पढ़ रहा हूँ तोड़ासा ध्यान से आप अपने बाइबल में देख सकते हैं पहला कुरुटियों पंद्रा दिया तीसरा पद से मैं पढ़ रहा हूँ इसी कारण मैंने सबसे पहले तुमें वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि पवित्र सांस्तर के वचन का अनुसार येश्व मसी हमारा पापों के लिए मर गया और गाड़ा गया और पवित्र सांस्तर के अनुसार तीसरा दिन जी भी उठा और कैफा को टब बारा ओंको दिकाई दिया फिर पांच सो से अतिक भायों को भी एक साथ दिकाई दिया अलग-अलग से नहीं अलग-अलग से दिकाई देता है उसके बाद एक साथ पांच सो लोगों को दिकाई दिया दर्शन दिया फिर पांच सो से अतिक भायों को एक साथ दिकाई दिया जिन में से बहुतेरे अभी तक वर्तमान है यानि जीवित है पर कितने सोग है साथ पद को मैं पढ़ रहा हूँ आठ पद तक पढ़ रहे हैं फिर याकूब को दिखाई दिया तब सब प्रलितों को दिखाई दिया और सब के बाद मुझे भी मुझको भी दिखाई दिया पवलुस बोलता मुझको भी दिखाई दिया जो मानो अधूरे दिनों का जन्मा हूँ प्रभुक नाम की स्थूति हो पवलुस अपने बार में भी कहता है छेले लोगों को बार में कहता है पांस साथ अतिक लोगों को ये एक साथ एक जगा में वो अपने आपको प्रगट किया दिखाई दिया मैं इन बातों के इसलिए बताया था कि किसी आपको पहले ये confident है एकदम पक्का परिपूर्ण विश्वास होना चाहिए कि हमारा प्रभु इश्व मसे कोई इनसान नहीं है वो इश्वर है पर इश्वर का वो पुत्र है जिस तरह उसके बारे में बाइबल दरम सास्तर में बहुशिदानिया है जिस तरह वचें में लिखा हुआ है उसी तरह प्रभु इश्व मसी के सभी बाते हुई ये करके पहले आपको इसके बारे में परिपूर्ण तवर से विश्वास करना होगा जब आप परिपूर्ण तवर से विश्वास करेंगे तब आपकी बोली में भी विश्वास रहेगी जैसे एक सब्द बोलते हैं कि आपका बोली में दम रहेगा अगर आपकी बोली बोलते समय में अगर आप एकदम बीना ब्रेक के गाड़ी जैसे आप बोलेंगे तो सुनने वाला भी उसी तरह सुनेगा आपके अंदर एकदम दमदार विश्वास होना चाहिए एकदम एक जबरदस्त अठल विश्वास होना चाहिए जो हिलना डूलना नहीं चाहिए एकदम अस्तिर अठल एकदम गंबिरता के साथ सहारे प्रकार की गंबिरता के साथ इस बात को इतिहास को दिखलाते हुए आपको सबूत करना होगा लोगों कर सामने यही एक मातर उद्धार करता दूसरा किसी के द्वारा उद्धार नहीं है प्रभक नाम किस्तुती हो बहुत बार एक मिस्टेक होता सूर समाचार की सेवकाई में हम जो जानते हैं उसको बोलने के लिए हम ज़्यादा उथावली में रहते हैं एकदम धून में अंदा धून में बोलते रहेंगे इतना बोलते रहेंगे लोग समझे या ना समझे उसे कोई मतलब नहीं रहेगा एक क्लास में पढ़ाई हो रहा था अचासे सुनिएगा तब समझ भाएगा एक क्लास में मास्टर साहब पढ़ा रहते सब कोई द्यान से सुनते जा बच्चे सब सुन रहते एक लड़का का द्यान चत के कोना में एक छेद था उस छेद में एक चुवा गूस रहा था ठीक ना एक चुवा गूस रहा था वो लड़का केवल वो चुवा कोई देख रहा था मास्टर सा पढ़ा रहते सभी बच्चों से पूचे हम जो समझा रहे हैं समझाए हैं दिमाग में गुस गया मास्टर साब पूचे ते उसके लिए सभी बच्चे बोले हा सार बहुत अच्छा से गुस गया तब वो लड़का बोला जो चुवा देख रहा था, नहीं सार आदा ही गुसा, आदा नहीं गुसा, आदा बाहर है, क्योंकि वो तो द्यान नहीं दिया, वो तो चुवा को देख रहा था, माश्रसाप आदा गुसा है, आदा बाहर है लटक रहा है, तो वो ऐसा नहीं, मैं क्य अपने प्रबु के बारे में लोगों को समझाने बताने सिखाने के लिए हम लोगों के साथ बैड़ते हैं यह आदान प्रदान होना चाहिए दूसरों भी बात को सुनना है जब आप प्रचार करते जाते हैं उस समय पवित्र आत्मा उनका दिल को चूता होगा तब वो कुछ बोलना चाहता होगा उस समय आप तोड़ा रुखिएगा तब है उनकी बात को आप सुन पाएंगे समझ पाएंगे केवल यह नहीं हम आपने तरप से बोलते रहेंगे पकड़ आपको मिल जाएगा तब आपको समझाना बहुत आसान हो जाएगा मैं पांच बात को याद दिला जाएगा अब यह हम चटुवी बात को आपके सामने रख रहा हूं तोड़ा सा दियान से सुनिएगा कि सू समझार का मतलब क्या है पुराना जीवन में से मनफिरा के नया जीवन में ले आना ही सू समझार की सेवकाई हैं किसी भी इंसान को जब आप सु समचार सुनाते हैं उनका पुराना जीवन में से मनफिराव कानवव में उनको लेयाना और पवित्रा आत्मा के पास उनको अगुवा ही करना एक नया जीवन उनका अंदर उत्पन होने के लिए उनको उस्खाना मोटिवेट करना भाई पुराने बातों को छोड़ दीजे नई बातों में छली आईए ये जीवन देखिए कैसा है उस जगा में आप अपने जीवन के बारे में बतला सकता मैं पहले आईशा था गुंडा था डाकू था बदमास था मार पीट करने वाला था जगड़ा करने वाला था गाली गल द्याहं ये ज़गा था, भइविज़ा था मतले जो भी पाप हम लोगों में था मसी में आने से पहले उसमें से जो प्रभु इसजों हमें चुटक करा दिया प्रभु इसजों को पास आने के बाद हमार अंदर जो परिवर्तन आया पवित्रातमा हमें चुन्य के बाद अमार अंदर जो परिवर्तन आया प्रभु कवच्चन को पढ़ने के बाद अमार अंदर जो परिवर्तन आया इन सारे काम सु समाचार से ही सुरू होती है मान लिजे, दस कमरा का एक बड़ा मकान है बाहर का जो में डोर है उस डोर में ताला लगा रहेगा तो कोई अंदर नहीं जा सकते है मान लिजे, आपके पास चाबी है, आप उसको खोलिएगा main door कोलने के बाद एक कामरा का बाद, दूसरा कामरा, दूसरा कामरा का बाद, तीसरा कामरा, तीसरा room से चवदा रूम, इस तरह आप दस room में गुम सकते हैं, एक-एक करके जा सकते हैं क्योंकि द्वार आप कोल दी तो उसी तरह सूसमाचार हमारा जीवन को कोलता है जब आप हमारा जीवन में सूसमाचार का वचन कार्य करने लगता है हम सबसे पहले प्रभु यूश्व मस्जी पर विश्वास करने लगते हैं उस समय हमारा पाप की छमा के लिए हम प्रभु से प्रातना करने लगते हैं वचन को पढ़ने लगते हैं और बप्तिस्मा मन फिरा के बप्तिस्मा लेते हैं पुत्र पवित्रात्मा के नाम से उसके बाद हम पवित्रात्मा का अभिशेक को प्राप्त करते हैं दान और बर्दान अन्य अन्य भाशाओं में बोलने लगते हैं पवित्रात्मा में ओकी दुष्ठात्मा को ब इस तरह आप मसी में किसी विक्ति को जब आप अगुवाई करते हैं, उनका जीवन में इसी प्रकार का अनवव होता है, एक कमरा से दूसरा कमरा, यानि एक अनवव से दूसरा अनवव, दूसरा अनवव से तीसरा, तीसरा से चवता, इसी प्रकार वो विक्ति प्रभु का पा यदि कोई मस्य येश्व में है, वो नई स्रुष्टी है, पुराने बातें बीत गई है, देहो सब नई हो गई है जब नया जीवन वोने के अनुबव में इंसान आता है ये केक करके उनके अंदर का सारा गंदे जीवन, गंदे बाते, अविश्वास की बाते, असुद जीवन, सैतान के आदिन में रहने वाले सारे बाते उनका अंदर से खतम होने लगता है वो वक्ति नया स्रुष्टी बनता है यही आपके साथ भी हुआ यही मेरे साथ भी हुआ यही सब के साथ हुआ है मैं इसके साथ एक और और वचन को जोड रहा हूँ रोमियो के पत्री उसकी आठ दिया है रोमियो के पत्री उसकी आठ दिया है उसमें हम 14 पद 13-14 तो 14 पद को मैं आपके सामने रखता हूँ तो रसा दियान से समझ लेज़ेगा रोमियो बुक अफ रोमंस 8 चैप्टर 14 वर्ड इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं सू समचार एक विक्ती को कहां तक ले जाता देखिए सू समचार जब हम किसी को सुनाते हैं वो विक्ती सुनते सुनते विश्वास करते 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 वो परमेश्वर का पुत्र हो जाता है प्रभु के नाम की स्थुति हो हम में से कोई भी हम जो इसे BBC में अटेन कर रहे हैं हम डिरेक्ट प्रभु का संतान नहीं बने हमने अमारे सुरुवाद किसी ने हमको सुशु समचार सुनाया किसी ने हमसे अपना जीवन का अनुबव को बतलाया किसी ने उनकी जीवन में जो चंगाई हुआ है उनकी प्रातना सुनी गई है प्रातना के लिए उत्तर मिला है उन बातों को हम लोहों को बताया उसके बाद हमने विश्वास किया उसके बाद दीरे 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 हम परमिश्वर पर विश्वास किये उसके बाद छोटा छ उसके बाद हम मन फिराएं हम पिता पुद्र पवित्र आत्मा के नाम से बबतिस्मालियें परमेश्वर का संतान बने बैबल तरह हम सासर ओई बात को बतलाती है कि इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाये चलते हैं सु समाचार जब हम सुनाते हैं वहां परमेश्वर का पवितरात्मा लोगों को दिल में कार्ये करता है हमको नहीं दिकाई देता है हमको नहीं दिकाई देता है मानले जिए यहां कोई दाग लगी या आप साबून से इस दाग को छुड़ाईएगा तो निकल जाएगा यह तो पहले यहां दाग था अब साबून लगा के दोये निकल गया यह दिकाई देगा जब आप सु समाचार प्रचार करते हैं लोगों को प्रगो के बारे में बतलाते हैं उनके अंदर क्या काम हो रहा है वो आपको दिकाई नहीं देगा लेकिन आप उसके लिए धीरजवन्त बनिये किसान के बारे में मैं फिर आपको याद दिला रहा हूँ जब आप किसी किसान को देखते हैं या आप आपने केत में गन्ना रोपते हैं आज रोप दिये कि कल कि आज ये काटने चले जाएगा ट्रैक्टर लेकरके पचास आदमी को बुला के ले जाएगा आस्वा लेके आज कटनी होगा जब हम उस काम के लिए इंतजार करते हैं उन कामों को जानते हैं इसमें इतना मैना लगेगा इतना साल लगेगा उसके बादे इसका खटनी होगी चाए धान के लिए चाए गेहों के लिए चाए कोई भी सबजी के लिए सबका एक अलग-अलग समय है उस समय जब पूरा होगा तब है हम आप कटनी कर सकते हैं तो मैं आपसे ये कह रहा हूं कि जब हम आशू के साथ बोएंगे जे जेकार करते वे एक दिन काटने पाएंगे जैसा किसान काटता है बोते समय में बीज का टोकरी को उठा करके स्वर्ग के बहर देखता है ये बगवान जो प्रभी इशु को नहीं जानता हो भी बुलाता है ये बगवान ये इश्वर ये परमेश्वर करके चिलाता है उसके बाद ही जाकर कि वो केत में अपना बीज डालता है भाई बहन उसी तरह आप सूसमचार के सेवकाई का मतलब क्या समझ रहें अगर आप नहीं समझते हैं आज समझ लिजेगा केत को तयार करने के बाद ही बीज डाला जाता है कोई भी केती केत को पहले तयार करना पड़ता है किसी मन उसका दिल को इहर्दवई को फ्रुभु का वच्चन से आपके जीवन की गवाई से किसी और लोगों को जीवन की गटनाओं को बतला करके उनका दिल को पहले तयार करेंगे उसके बाद बीज रुपी परमेश्वर का वच्चन को डालेंगे जरूर किसी दिन 30 गुना 60 गुना, 100 गुना प्रतिफल हमें जरूर मिलेगी इस कारण एक और वच्चन भी मैं याद दिला रहा हूँ कि परमेश्वर का हम पुत्र होते हैं जैसे यहाँ पर लिखा है वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं जो पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर जब हम सुसमाचार सुनाते हैं लोगों को परमेश्वर का आत्मा अगवाई करता, कलिश्या में जाओ, इनकी बातों पर विश्वास करो, ये जो बोल रहे हैं, ये जो बोल रहे हैं, इस बात को मानो, ये जो बोल रहे हैं, ये जो प्रचार कर रहे हैं, ये जो इस्टू का बारे में बोल रहे हैं, उस बात पर विश्वास करो इस प्रकार पवित्रात्मा हम बोलने के समय में लोगों को दिल में काम करने लगता है और वे आंत में परमेश्वर का पुत्र हो जाते हैं युहना रचित्सू समाचार की पुत्र उसकी पहला दिया उसमें 12 पद को मैं पढ़ रहा हूं देखे ये परमेश्वर का संतान होने का अधिकार भी दिया है अर्तात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं लोग सू समाचार की सेवकाई से क्या होता है हर एक इंसान प्रभु पर विश्वास रखता है जब तक आप नहीं बोलिएगा तब तक आप किसी को प्रभु में नहीं ला सकते हैं मैं फिर कहे रहा हूँ यह सबसे आती मुक्य बात है जब तक आप इस समाचार को लोगों को नहीं बतलाईएगा रिस्तधारों को नहीं बतलाईएगा आपके साथ काम करने वाले आपके साथ पढ़ने वाले आपके गाहों में आपकी जो पड़ोसी लोग हैं आप जो भी बजार में जाते हैं कहीं भी जाते हैं किसी रिस्तदार के शादी में जाते हैं जहां लोगों की जमगट होती हैं वहां जब जाते हैं आप जब तक उनको विश्वास सुनने से और सुनना मसी के वचन से होता है अललुया विश्वास सुनने से और सुनना मसी के वचन से होता है जब आप लोगों के दिल का अंदर विश्वास को उत्पन करने के लिए प्रभी युश्व मसी का इस वचन को जब आप बोलिएगा तब उनका अंदर विश्वास होगा 18 पत में देखिए बोलने के जिमवारी हम लोगों को दिया गिया है 18 पत में लिखा है परन्त मैं कहता हूँ क्या उन्होंने नहीं सुना सुना तो सही क्योंकि लिखा है कि उनके स्वर सारे प्रुतिवी पर उनके वचन जगत की छोर छोर तक पाउंच गये है मैं आपसे कहे रहा हूँ ध्यान दीतिएगा यहां पर हमारे लिए एक अच्चा सीख है कि 16 पत को भी मैं पढ़ रहा हूँ परन्तो सबने उस सुसमाचार पर कान ना लगाया यह शाया कहता है कि हे प्रभू किसने हमारे सुसमाचार की प्रतिती अरतात विश्वास की है मैं आपसे कहे रहा हूँ जब तक सुनाने वाला नहीं रहेगा तब तक सुनने वाला भी नहीं होगा सुनाने के लिए लोगों की जरूरत है इसी अध्याई में लिखा है आप बाद में पढ़ लिजए सभी वच्णों का हम पढ़ानने चाहते हैं आपको भी कुछ काम दे रहें इस साध्याई में आप बाद में पढ़ लिजएगा कि सुनाने वाला जहां है वहाँ पर सुनने वाला भी है तो आपकी चारों तरफ आप लोगों को सुनाने के सेवा में लग जाएंगे इसू समाचार के सेवा में लग जाएंगे जरूर सुनने के लिए लोगों को प्रभू आपके पास बेजेगा ये चटवी पाइंट है साथवी एक पाइंट को मैं आपको बतला रहा हूं ध्यान दीजेगा प्रतिदीन की जीवन में हर एक इंसान को संगर्ष होती है सातवी बात को मैं बोल रहा हूँ सूसमाचार किस तरह लोगों को जीवन में कार्ये करता है उसको समझने के लिए हर एक इंसान को प्रतिदीन की जीवन में कई प्रकार की संगर्षें होती है वो संगर्षे छुटकारा पाने के लिए हर एक मनुष को सुसमाचार की जरुरते, उधार करता की जरुरते, हर एक मनुष बीतर ही बीतर रोता है, चिलाता है, ये गंदे आदत हमसे कैसे छुटेगी, ये पाप मुझसे कैसे दूर होगी, ये दुख मुझसे कैसे दूर होगी ये समस्या मुझसे कैसे दूर होगी ये स्राप कैसे मुझसे दूर होगी ये करजा मुझसे कैसे दूर होगी हर इंसान बीतरे बीतर रोता है हर इंसान बीतरे बीतर आंसु बहाता है कौन मेरे लिए छुडाएगा कौन मुझको छुटगारा देगा किसकी द्वारा हमको चुटकारा मिलेगी देखे मैं फिर आपको याद दिला रहा हूँ इसी रोमियो का पत्र उसका साथ अध्याई में आईएगा रोमियो का पत्र उसकी साथ अध्याई यहाँ पर पाउलूस किस प्रकार अपना जीवन की बारे में बतलाता है उसको समझ लिजेगा साथ अध्याई का चौवीस पद को मैं पढ़ रहा हूँ दियान दिजिए 7.24 रोमियो साथ अध्याई का चौवीस पद है पाउलूस कहता है मैं कैसा अभागा मनुश्य हूँ मुझे इस मृत्यू की दे से कोन छुड़ाएगा पाउलूस अपना अभागा मनुश्य हूँ क्यों वो अपने आपको अभागा कहता है मालम है उपर कवच्चन को आप पढ़ेगा वहाँ पर वो अपना अभागा की एक बात को लिखता है कि आप उपर से अगर आप पढ़ेंगे बाद में आप पढ़ लिजेगा 14 पसे लेकर आप नीचे पढ़ते आएंगे वो इस बात को इस प्रकार कहता है मैं जो करना चाहता हूँ 15 पस को मैं पढ़ रहा हूँ जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता हूँ क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वो नहीं किया करता हूँ, परंतु जिससे मुझे गिरना आती है, वो ही करता हूँ, मतलब मैं जो करना चाहता हूँ, जो करना नहीं चाहता हूँ, वो ही कर बैठता हूँ, जिससे मुझे को गिरना आती है, वो काम से गिरना आती है, मुझे को कुद मुझे से गिरना आती है, इसका कारण मुझे में जो पाप जो मेरे अंदर वास करता है, नीचे इसके बारे में और क्लियर कट में बोलता है, इसका कारण 17 पदगों मैं पढ़ रहा हूँ, ऐसी दशा में उसके करने वाला मैं नहीं हूँ, किस प्रकार अपना अनुबह को लिखता देखिए, ऐसे दशा में उसके करने वाला मैं नहीं हूँ, वरन पाप है, पौलूस लिखता है, जो मुझे, जो मुझ में बसा हुआ है, देकि मैं आपसे कह रहा हूँ, इसको समझ लिजेगा, मैं तो आभी आपको बोल दिया हूँ, लेकिन आप समय निकाल करें किसको अध्यन कीजिए, इस साथ अध्याय के जरूर पढ़िएगा, 26 पत में कहता है, मैं कैसा अभागा मनुश्य हूँ, इस मरनहार शरीर से मुझे कोन छुडाएगा, पौलूस अपना बीतर ये, जो उसके अंदर के संगर्ष है, उस संगर्ष को लिखता है, मैं जो करना चाहता हूँ, वो नहीं कर पाता ह जाता हूँ, उसी को मैं करता हूँ, इससे मुझे गरना आती है, मैं आपसे कह रहा हूँ, पौलूस जैसे है, एक महान सेवक जो मसी के साथ इतना गनिष्टे, नस्दी की रिस्ता रखता था, वो विक्ति अपने जीवन के अनुबों के बारे में लिखता है, कि मैं जो करना चाता हूँ, जो नहीं करना चाता हूँ, उसी को कर बैठता हूँ, जिससे मुझे को गिरना आती है, इसका कारण की मुझे में पाप बसा है, 17 पद में मैं पढ़ाता, बाद में आप पढ़ लिजेगा, तो मैं इस बात को इसलिए बोल रहा हूँ, आपके सामने, जितने लो संगर्षें, जीवन एक संगर्षें, हर एकों को जीवन में संगर्षें, उस संगर्षें आरेक व्यक्ति छुटना चाहता है, अपने आपको छुडाना चाहता है, इंसान अपने आपको छुडा नहीं सकता है, इंसान अपने आपको उस बंदन में से बाहर अपने आपको ल से एक गहरा सागर में दूबने के कारण संगर्श में हैं, हर एक इनसान को शांती चाहिए, हर एक इनसान को छेइन चाहिए, अमन छेइन की जीवन चाहिए, हर एक इनसान को आनंद कुशी चाहिए, हर एक इनसान को परमेश्व के साथ मेल मिलाव चाहिए, हर एक इनसान को अं शुकर साथ जुटना चाहिए मैं दो वच्छन को आपके सामने रख रहा हूँ युहनारचसू समचार की पुस्तक उसके आट अधिया है पहले 32 पद को पढ़ रहे हैं ध्यान दीजेगा युहनारचसू समचार की पुस्तक उसकी आट अधिया है उसमें पहले मैं 32 पद को पढ़ रहा हूँ द्यान दीजेगा तो मनुस को चुटने के लिए रास्ता कैसे मनुस अपने आपको नहीं चुडा सकता है चुडाने वाला का पास जब तक नहीं आएगा तब तक वो चुट नहीं सकता है यूहन रे-चु सुंस मचार आट अधिया के 32 पद है सत्य को जानोगे और सत्य तुमे सुतंत्र करेगा परमिश्वर के नाम के सुत्य और प्रशन सह वोने पाएं सत्य को जानोगे और सत्य तुमे सुतंत्र करेगा आपको मैं याद दिला रहा हूँ इसी युहना चौदा दिया है फोटीन्त जाप्टर उसमें छे पद में प्रभू ईशु मसी क्या कहता है उसका आप देखिएगा युहना रचुसु समचार की पुस्तक उसकी चौदा दिया है और उसमें छे पद ईशु ने उसे कहा मार्ग सत्य जीवन मैं ही हूँ बीना मेरे द्वारा कोई मेरे पिता के पास नहीं पहुंच सकता तो सत्य मैं हूँ सच्चाई मैं हूँ द्यान दीचेगा मैं आपको एक्दम आराम से इस बात को सिखा रहा हूँ इसको अच्छा से समझने के लिए कोशिच कीजिए हर एक मनुष को चुटकारा चाहिए हर एक मनुष चुटकारा पाना चाहता है हर एक मनुष संसार के तमाम बंदन में से चुटना चाहता है उसको चुटकारा देने वाला चुडाने वाला प्रभु ईशु मसी से मुलकात कराना ही सु समाचार की सेवक आई है आपके गाउं में आपके रिस्तदार में आपकी दोस्तों में आपके काम करने की जगा में आपके पड़ाई करने की जगा में बहुत सारे लोग इस बंदन में हैं वे शंगर्श बरी जीवन जी रहें उन्हें उस संगर्ष में से बाहर ले आने का अतियार आपके आतमें वो अतियार प्रभु यूश्य मसी है उस नाम से प्रभु यूश्य मसी के नाम से चुटकारा प्रभु यूश्य मसी के बचन से चुटकारा इसलिए वो कहता है सत्य को जानोगे सत्य परमार्ग सत्य जीवन सत्य प्रभु ईश्व भसी उस सत्य बादी परमिश्वर को जब आप लोगों को बतलाएंगे सिखाएंगे वे सिखने के बाद प्रभु को नाम की स्थुति हो छुटकारा पाएंगे उनकी संगर्ष में से बाहर आजाएंगे और उस दबाव में से बाहर आजाएंगे प्रभु को नाम की स्थुति हो यहाँ पर इसके नीचे एक और बात को मैं जोड़ रहा है ध्यान दीजिए चतिस पद उसी किताब में उसी अध्याई में आठ अध्याई की चतिस पद सो यदि पूत्र तुमें सुतंत्र करेगा तो सचमुच तुम सुतंत्र हो जाओगे यही सु समाचार है आपको किसी दिन प्रभुश मसी ने सुतंत्र किया तमाम प्रकार की संगर्शमे से तमाम प्रकार की बंदन से तमाम प्रकार की आंसु से तमाम प्रकार की कलेश और मुसिबत से तमाम प्रकार क अंदकार से, तमाम प्रकार की सैतान की दबाव से, तमाम प्रकार की पाप से, तमाम प्रकार की स्राप से, जो इस प्रकार की नाना प्रकार की बंदन में आप पड़े वे थे, बाइबल दरम सात्र बत लाती है, यदि पुत्र प्रभु ईशु तुमें सुतंत्र करेगा, तो स स्पष्ट तवर से बतला रहा हूँ आप सत्य के बारे में लोगों को बतलाईए सत्य प्रभु ईश्व मसी है सुतंत्र करने वाला छुडाने वाला प्रभु ईश्व मसी है उसकी सुसमचार लोगों को पास लेके जाईए प्रभु येश्व चुडाने वाला पुत्र तुम्हे सुतंत्र करेगा सचमोचे तुम सुतंत्र वो जाओगे हमारी सुतंत्र हमारा चुटकारा हमारा चुडाने वाला प्रभु येश्व मसी ही है दूसरा पोई नहीं है, एक और बात को भी बतलाता हूँ, उसके बाद मैं आपके लिए प्रातना करताँ, द्यान दीजिएगा, पहला यूहना की पतरी उसकी पांच अधियाई, पहला यूहना, और उसमें हम पांच अधियाई को निकालें, वहां पर बारा पत को देखिएग पहला यहना की पत्रिसू समाचार को इस रीति से आप लोगों को पास लेके जाएंगे जरूर लोग आपकी प्रचार के द्वारा प्रभुक नाम किस्तुति हो लोग स्वतन तरवोंगे पहला यहना पांच अध्याए की बारापद जिसके पास पुत्र है अर्ताद प्रभी इ मसी है जिसके पास पुत्र प्रभी इश्व मसी है उसके पास जीवन है और जिसके पास परमेश्वर का पुत्र नहीं है उसके पास जीवन भी नहीं है अब आप समझ सकते हैं सू समाचार का काम कितना बहुमुल्य सेवा है इस सू समाचार को लोगों को पास जो विक्ती ले के जाता है वो इनसान को नरक से बचाता है पाप से बचाता है अंदकार से बचाता है सैतान से बचाता है और तमाम प्रकार की दुकों से बचाता है तमाम प्रकार की वेदना से बचाता है तमाम प्रकार के आंसुओं से बचाता है बाई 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 ने इस बात को समझने के कोशिश कीजिएगा कि जब हम लोगों को प्रभु के बारे में बतला करके प्रभु के पास लोगों को ले आने के लिए प्रयास करते हैं, हमारा प्रयास कभी भी, कभी भी, कभी भी वियर्त नहीं जाएगा, हमारा प्रयास का प्रतिफल है, प्रभु के नाम की स्थुतिया औ हमारी प्रचार, हमारी जोश और लगन के साथ लोगों को प्रभु के पास ले आने के लिए जो सुसमाचार की सेवकाई करते हैं, उस सेवकाई की प्रतिफल परमेश्वर हमारे लिए देने वाला परमेश्वर हैं, वो हमारे परिश्रम का प्रतिफल देने वाला परमेश्वर है प्रभु के नाम की स्तुतिय और प्रशंसा होने पाए तो इसलिए आप इस सेवकाई की महतव जरूरत को आप जाने समझें आप आज के बात चुप नहीं रहें आज के बात आप सब किसी के पास जाएं अपने लोगों को प्रभु के बारे में बतलाएं उनके दुखों को दूर करें ये अधिकार प्रभु युश्व मसी ने हमें दिया है इस बात को समझने के लिए कोशिच कीजिए इस अधिकार ने प्रभु हमें दिया है मैं एक वचन और पढ़ रहा हूं तो रसा ध्यान से सुन लिजेगा याकूब की पत्रे उसकी पांच अदियाएं आकरी सत्य के मार्ग से बटक जाएं और कोई उसके फिर लाएं तो वह यह जान ले कि जो कोई किसी बटके हुए पापी को फिर लाएगा वह एक प्रान को मृतियु से बचाएगा और अनेक पापों से पापों पर परदा डालेगा यहाँ पर एक सब्दी इस प्रकार दिया हुआ है उसकी प्रान को यहाँ पर इस प्रकार मृतियु से बचाएगा मतलब आग से बचाएगा नरक से बचाएगा सैतान से बचाएगा आग से सैतान से नरक से गंदे पापों से किसी एक जो विक्ति सत्य से खो गिया सत्य से मार्ग बटक गिया उस विक्ति को जो फेर ले आता है प्रभू को पास उसको मन को मोड करके प्रभु को पास ले आता है वो विक्ति प्रभु के लिए एक आतमा को एक विक्ति को नरक से फेर कलाता है आग से फेर कलाता है अदर्म से पाप से गंदे जीवन से उसको फेर कल उधार करता है मैं दुबारा बोल रहा हूँ उद्धार का सु संदेश, सु सु समाचार हम सब कोई प्रचार करेंगे उद्धार करने का काम उद्धार करता प्रभी इशु मसी करेगा अंतमें एक वचन मैं आगे भी आपको सीखा हूंगा एक वचन आओर हम पढ़ लें मर्कुस रचिसू समाचार की पुस्तक उसकी सोला दियाए पंद्रा पस्ते मैं पढ़ रहा ध्यान दिजेगा मर्कुस रचिसू समाचार की पुस्तक उसकी सोला दियाए पंद्रा पस्ते मैं पढ़ रहा हूँ अगला क्लैस मैं जब लेंगा लूँगा मैं यही से लूँगा द्यान दिजेगा प्रभ येश्व मसी ने उन से कहा तुम सारे जगत में जाकर सारे सुरुष्टी की लोगों को सूसमाचार प्रचार करो जो विश्वास करे और बबतिस्मा ले उसी का उध्धार होगा परंतु जो विश्वास न करेगा या दोशी टहर जाएगा और विश्वास करने वालों में से ये सब चिन होंगे कि वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे नहीं नहीं भाषा बोलेंगे सांपों को उठा लेंगे और यदि वे नाशक वस्तु भी फी जाए तव पर भी उनकी कुछ हानी नहीं होगी वे बिमारों पर आत रखेंगे और वे चंगे हो जाएंगे निदान प्रभू ईश्व उन से बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमिश्वर के दाइने वह जा बैटा चेले लोग जो सुने थे उस समय में वो किस तरह कार्य किये उन्होंने निकल कर यानि प्रभू ईश्व मस्छी स्वर्ग जाके पिता परमिश्वर के दाइने वह बैट गया तब छेले लोग अपना सेवकाई को सुरु करते हैं, उन्होंने निकल का हर जगा में प्रचार किया और प्रभी विशु उनके साथ काम करता रहा, उन चिनों के द्वारा जो साथ साथ ओते थे, वच्छन को दृड़ करता रहा, आमीन. तो इससे आप एक सत्य को समझ लिजेगा, जब भी, जहां भी, जिनके बीच में भी आप प्रभी विशु मसी के सुरु समाचार को प्रचार करेंगे, आप अखेले नहीं करेंगे, आपके साथ प्रभू रहेगा. आप उटा के कालीलियो बोलिएगा सब को यह, अललुया, आप अकेले नहीं रहेंगे, जहां भी, जब भी, जिनके बीच में भी आप करेंगे, प्रभू के बारे में इससु समाचार को प्रचार करेंगे, वहां आपके साथ प्रभू रहेगा, हमें इस वच्छन के साथ किजिएगा, इस आप तक आने वाला आपता हम क्लास नहीं लेंगे, उसके नेक्स्ट आपता हम लेंगे, तो हम आई हम सब पे अपने आँखों को बंद करेंगे, हमरे बीच में पास्टर दिलीप आगे अगवाई करें, कोई एक जन को आप आप करें, या किसी को आप प्रा